Hello Everyone, This is Pravesh Nain and Welcome to my channel Live2Learn Today we will discuss the solutions of chapter, here comes a letter, chapter 17, class 3rd EVS और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तो इस चैप्टर के किस्टन अंसर कोपी में कम्प्रीट कीजिए फर्स्ट किस्टन इस राइट वेरियस एक्जामपल्स ओफ कम्मुनिकेशन हम एक दूसरे से बातचीत करते हैं अपना संदेश पहुंचाते हैं मेसेज तो उनके अलग अलग तरीके होते हैं तो उनके कुछ एक्जामपल आपको बताने हैं वेरियस एक्जामपल ओफ कम्मुनिकेशन आर टेली फॉन, मॉबाइल फॉन, पोस्ट कार्ड, फेक्स, रेडियो, टेलिविजन, इमेल इन सब तरीकों से इनका यूज करके हम एक दूसरे से कम्मुनिकेट कर सकते हैं पहले के जमाने में जो पत्र होते थे लेटर बहुत ही महत्रपूर माने जाते थे जो पोस्ट मैं होता है वही लेटर को रिसीव करता है किसी एरिया में और फिर वही उनको किसी दूसरे अडर्स पे डिलीवर करता है अभी तो टीवी है, इंटरनेट है जिससे हमें अपने आसपास के बारे में पता लगता है पहले के वल न्यूजपेपर था अभी कुछ पिक्चर्स दिये गए हैं जिसमें लेटर की जर्नी दिखाई गई है कि स्टार्टिंग में लेटर कहां से शुरू होता है, मतलब कौन लिखता है और कहां पे जाता है एक व्यक्ति के लिखने से लेकर दूसरे व्यक्ति के उसे प्राप्त होने तक तो उनको आपको correct sequence में लगाना है first number में लेटर को लिखा जा रहा है, second में उसको post किया जा रहा है, third में जहां पर उसने post किया है वहां से postman उनको निकाल रहा है 4th में उन पे stamp लगाई जा रही है post office में 5th में उनको उस जगह पे भेजा जा रहा है दिल्ली जा रहा है वो letter 6th में जहां दिल्ली पहुँच गया वहाँ पे उनको जटा जा रहा है 7th में postman deliver कर रहा है 8th में उसको letter मिल जाता है और पढ़ता है उसको What are the different type of letters? Letters के अलग अलग type बताने हैं आपको Letters are postcards, envelops, inland letters, etc तो ये सब letters की type है Postcard open होता है जिसे लिखने वाला से लेकर जिन जिन के हाथों में वो जाता है हर कोई पढ़ सकता है क्योंकि वो envelop में बंद नहीं होता फिर envelops, inland letters वो होते हैं जो के अलग लिखने वाला और जिसको मिल रहा है वही पढ़ सकता है फिफ्थ, Rina's letter reached Delhi by train How do you think letters reached distant places when there were no trains अभी जो रिना का letter है वो दिली train से गया लेकिन जब train नहीं थी तो letter एक जगह से दूसरी जगह कैसे पहुंचाए जाते थे When there were no trains, letters used to be carried to different places by people पीजन्स and horses तो लोग पहुंचाते थे, pigeon कबूतर और horses का यूज किया जाता था Which of the two do you like more और writing a letter और making a phone call Why? आप दोनों में से क्या ज़्यादा पसंद करते हैं? Letter लिखना या phone पे बात करना I like to make phone call more than writing a letter Phone call ज़्यादा पसंद है Letter लिखने के बज़ाए ऐसा क्यों? This is because through phone call we get instant response from the other side Whereas we have to wait for days to receive a response of a letter Yes, it is very true बिल्कुल सही जब हम phone पे बात करते हैं तो हमें सामने जहां पे हम बात कर रहे हैं दूसरी साइड तुरंथ हमें response मिलता है अपनी बात का लेकिन अगर हम letter लिखते हैं तो हमें response जवाब आने में कई दिन लिख जाते हैं कई दिनों तक हमें wait करना पड़ता है हमें answer का तो इसी वज़े से हमें letter लिखने की बज़ाए phone call पे बात करना ज़्यदा पसंद है next question is हम letter भी लिखते हैं phone पे भी बात करते हैं तो आपको दोनों में similarity समानता बतानी है और difference दोनों में अंतर बताने है similarities है both of these are used for communication दोनों अपनी बात को रखने के लिए use के जाते हैं अपनी बात को पहुँचाने के लिए एक दूसरे से बात करने के लिए both of these can be sent anywhere in the world और दोनों को चाहे आप letter लिखें या phone call phone भी आप पूरे world में कहीं भी लगा सकते हैं और letter भी आप पूरे world में किसी भी देश में किसी भी state में इंडिया की कहीं भी आप उसको लिख सकते हैं कहीं भी भेज सकते हैं तो ये दोनों similarities हैं दोनों communication के लिए यूज के जाते हैं दोनों को कहीं भी लिखा या भेजा जा सकता है differences क्या है first phone call is faster means of communication whereas letter is a slow means of communication जो phone call है वो faster माना जाता है communication का mode जबकि letter में time लगता है हमें अपनी बात को पहुँचाने के लिए और वापस जवाब पाने के लिए जबकि phone call में हमें तुरंट जवाब मिलता है on phone we can listen to each other's voice whereas in letters we can not और phone call पे हम एक दूसरे की आवाज भी सुन सकते हैं हम आपस में जो बात करते हैं लेकिन letter में हम केवल लिखते हैं हमें सामने वाले की कोई बात सुनाई नहीं देती उसमें हम केवल लिखावा पढ़ते हैं the phone calls are more expensive than the letters और जो phone calls हैं अगर हम ISD call कर रहे हैं study call कर रहे हैं तो बहुत महंगी पढ़ती है letter लिखने के बज़ाए letter लिखना सस्ता पढ़ता है एक दूसरे के पास पहुंचाना तो यह दोनो similarities हैं differences हैं next write your full address on given postcard आपको एक postcard की picture दिखाई गई है picture आपको दी है postcard की इस पे address लिखने की जगह है जहाँ पे आपको अपना full address लिखना है with name and pin code ताकि आपको अपना पूरा address बता रहे और अगर कोई आप से पूछे आपका address तो आप उसको बता पाए कोई आपको letter लिखना चाहता है तो आप उसको अपना address बता पाए या आप किसी को letter लिख रहे है तो अपना address उसमें लिख सकें next is how did you letter reach your friend आपका letter आपके friend के पास कैसे पहुंचता है किसी और के पास क्यों नहीं जाता वो अगर मैं अपने friend के पास letter लिख रहा हूँ तो उसके पास इसलिए जाएगा क्योंकि उस letter के address पे मैंने अपने friend का नाम और उसका full address लिखा है विद पिन कोड इसलिए कि अब उसी के पास जाएगा किसी और के पास नहीं जाएगा तो जो टेलिफॉन होते हैं आज कल बहुत तरह के टेलिफॉन चले हुए हैं आए हुए मार्केट में तो आपको आपने जिन जिन तरह के टेलिफॉन भी देखे हैं उनके आपको picture draw करनी है यहाँ पे कुछ pictures आपको दिखाई बही गई है कि telephone किन किन तरह के होते हैं जिससे हम communicate कर सकते हैं बात कर सकते हैं एक दूसरे से next question is यह आपकी three activities हैं जो आपको करनी ही करनी है first make a letter box for the class आपको एक letter box बनाना है जैसे post office के बाहर रखा रहता है वैसा ही आपको एक letter box बनाना है जिसमें हम letter डाल सकते हैं second collect different type of stamps and paste them in your notebook आपको अलग लगत रहे कि stamps को collect करना है और अपनी notebook में paste करना है third activity make your own telephone आपको अपना खुद का एक telephone बनाना है कैसे बनाएंगे आपको book में भी दिया है कैसे बनाना है activity में और आप उसमें match box की बजाए plastic का जो glass आते हैं उनका यूज कर सकते हैं या paper glass का यूज कर सकते हैं जो paper cups आते हैं छोटे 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 चाय वाले thread का यूज कर सकते हैं तो आपको अपना खुद का एक telephone बनाना है और अपने friend से बात करनी है so students उमीद है आपको सभी questions अच्छे से समझ आ गए होंगे इन questions को copy में करिए अपनी copy complete करिए और अगर आपको कोई chapter दूरा है पहले वाला और आपको पूरा करना है तो उनकी वीडियो का लिंक भी उन सभी chapters की description box में दिया है जहां से आप उनको देख सकते हैं और अपना homework complete कर सकते हैं please like, share and comment on the video subscribe the channel and press the bell icon thank you